पाकिस्तान में हुआ बवाल जीता हुआ मैच को हारने पर भड़के फैंस ने तोड़ी टीवी जहां दोस्तो T20 वर्ल्ड कप 2021 के सेमिफाइनल मुकाबले में और जीते हुए मैच को हारने के बाद पाकिस्तानी फैंस काफी भड़क उठे हैं और बुस्ते में अपने घर की टीवी तक फोर दिये हैं आपको बताएंगे पूरी खबर लेकिन उससे पहले आपको क्या लगता है कौन सी टीम इस बार T20 का चैंपियन बनेगी और या फिर नियूजिलेंड कॉमेंट करके अपनी राय जरूर बताए दोस्तों ऑश्टेला ने गुरुवार को दूसरे सेमी फाइनल में पाकिस्तान को पांच विकेट से हराया और दूसरी बार T20 वर्ल्ड कप के फाइनल में जगा बना ली दूसरी अंतराश्टे क्रिकेट इस्टेडियों में पाकिस्तान ने टॉस हार कर पहले बलेबाजी करते हुए 20 ओवर में 4 विकेट पर 176 रन मनाए इसके बाद ऑश्टेलाई टीम ने 5 विकेट खोकर एक ओवर पहले ही लक्ष को हांसिल कर लिया एक समय ओश्टेलाई इस मैच को लगबग हार चुकी थी ओश्टेलाई को जीत के लिए 48 गेटों में 80 रनों की जवरत थी और 5 विकेट ही बचे थे ऐसे में पाकिस्तान की जीत तै थी लेकिन तभी मार्क स्टोनिस और मैथ्यू वेड ने मोर्चा समभा लिया और पाकिस्तानी गेंबाजों की जम कर पिटाई कर डाली ओश्टेलाई को आकरी 12 गेंदों में 21 रनों की जवरत थी लेकिन मैथ्यू वेड ने 19 वा उबर लेकर आये पेसर साहें साह आफरीदी के लगातार तीन गेंदों पर तीन छक्के जड़े और यही पर मैच समाप्त हो गया दोनों बल्ले बाजों ने 41 गेंदों में ही 81 रनों की ताबट रोड साज़दारी करके और श्टेलाई को फाइनल का टिकर दिला दिया बेट ने मातरा 17 गेंदों की अपनी आतिशी पारी में दो चोंके और चार चक्के की बदोलत 41 रन जड़ दिये तो मारकस टोनी इसने 31 गेंदों पर दो चोंके और दो ही चक्के लगा कर 40 रन बनाए दोस्तो पाकिस्तान की टीम 48 गेंदों में 80 रनों का बचाव नहीं कर पाई और शिला की आकरी के 5 विकेट उसे भार ही पड़ गए वही दोस्तो जीता हुआ मैच हादे के बाद पाकिस्तान में क्रिकेट फैंस काफी भड़क उठे हैं कई क्रिकेट फैंस साहिन अफरिदी और हसन अली पर अपना गुस्ता जता रहे हैं क्योंकि साहिन ने 19 वे ओवर में 21 रन दे दिये तो वहीं अली ने इसी ओवर में मैथ्यू बेट का कैच छोड़ दिया जिसके बाद मैथ्यू बेट ने लगतार तीन चक के जड़े और पाकिस्तान इस मैच को एक ओवर पहने ही हार गया इसलिए कई जगा पर तो सेमिफाइनल से बाहर होने का सत्मा ऐसा लगा है कि लोग गुस्ते में अपने टीवी तक फोर दिये है